Hey guys, welcome back to my channel. आप सभी को Milad un Nabi की बहुत बहुत मुबारकबाद। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Barawafat Special Zarda recipe. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे नफीस चावल को दो से ढाई घंटे सोक करके रखा था। पहले हम इसे अच्छी तरह से वॉश करके तभी सोक करेंगे। आप देखिए ये अच्छी तरह से सोक हो चुकी है। अब हम इसमें इतना पानी ऐड करेंगे ताकि ये अच्छी तरह से बॉईल हो जाए और इसे हमें फुल्ली हंड्रेड परसेंट कुक करना है। फ्रेश वाटर डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार बूंद लेमन जूस। लेमन जूस की वजह से इसमें अगर हल्के फुल्के डर्ट होंगी तो वो भी साफ़ हो जाएंगी और चावल खिले खिले होंगे। साथ ही हम इसमें ऐड कर रहे हैं क्वार्टर टीस्पून नमक और इसे हम ढककर हाई फ्लेम पर बॉईल होने देंगे। यहाँ पे मैंने लिया है तीन से चार मौसमी। साथ ही हमने यहाँ पे लिया है छोटे गुलाब जामुन, tutti frutti, one cup sugar और ये ऑरेंज की जूस हमने निकाल लिया है। यहाँ पे हमने ड्राई फ्रूट्स में लिया है मुरब्बा, काजू, नारियल, किशमिश। ये हमने लेमन का जेस्ट लिया है, उसके छिलका को ऊपर से हल्का क्रश करके लौंग, इलायची, दालचीनी और थोड़े से आलमंड्स को हमने रफली चॉप कर लिया है। दूसरी तरफ हम यहाँ पर एक पैन को गर्म होने के लिए रख दिए हैं और इसमें हम ऐड कर रहे हैं टू टेबल स्पून होममेड देसी घी। घी जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स एक्सेप्ट मुरब्बा हम इसे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। फ्राई हो जाने से सारे ड्राई फ्रूट्स क्रंची हो जाते हैं और इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। हम इसे इस तरह से कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे ताकि ये एक जगह पर जल ना जाए। फ्रेंड्स, आप इस बराफात मेरे स्टाइल से Zarda ज़रूर ट्राई कीजिए। उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आएगी। आप देखिए हमारे ड्राई फ्रूट्स गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। दूसरी तरफ ये देखिए हमारे राइस अच्छी तरह से बॉईल हो चुके हैं। तब तक आप मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाए फ्री में। ये देखिए हमने पानी को स्ट्रेन कर लिया है और हमारे चावल एकदम परफेक्टली हंड्रेड परसेंट कुक हो चुके हैं। अब हम इसे तैयार करते हैं। यहाँ पे मैंने एक बड़ी पतीली ली है और उसमें मैं डाली हूँ तीन से चार बड़े चम्मच देसी घी।
जब घी अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे जो हमने दालचीनी, लौंग और इलायची ली थी। ये हल्का क्रैकल हो जाए तब हम नीचे पहले चावल को स्प्रेड करेंगे। गाइस ये सारे प्रोसेस आप फ्लेम को लो कर कर ही करिए। अब हम इसके ऊपर लेयरिंग करेंगे जैसे हम बिरयानी के लिए करते हैं। अब हम इसके ऊपर स्प्रेड कर रहे हैं शुगर और ड्राई फ्रूट्स में हम यहाँ पे डाल रहे हैं मुरब्बा। बाकी बचे हुए ड्राई फ्रूट्स को भी हम इसी तरह से डाल देंगे इसमें। आप देखिए फ्राई होने की वजह से इसका कलर कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन लग रहा है ना। फ्रेंड्स आप जब भी Zarda या Meetha pulav बनाइए आप हमेशा राइस को हंड्रेड परसेंट ही कुक कर लीजिए। अस्सी नाइन्टी परसेंट आपको कुक नहीं करना है, क्योंकि अगर ये शुगर में आप इसे पकाना चाहेंगे तो ये शुगर को एब्जॉर्ब कर लेगा और चावल कड़ा हो जाएगा, उसकी सॉफ्टनेस ख़त्म हो जाती है उससे। इसलिए हमें इसे हंड्रेड परसेंट कुक करके जस्ट लेयरिंग करनी है और फ्लेम को एकदम लो करना है। अब हम इसके ऊपर स्प्रेड कर दे रहे हैं जो हमने ऑरेंज के जूसेस रेडी किया था घर पर ही। साथ ही हम इसमें डाल रहे हैं टूटी फ्रूटी। इससे देखने में Zarda और भी ज़्यादा कलरफुल और और भी Tasty हो जाती है। वापस से इसके ऊपर हम चावल का लेयर करेंगे और इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे। इसी तरह से हमने ये प्रोसेस को रिपीट कर दिया है और लास्ट में हमने जो लेमन का जेस्ट लिया था उसे हम डाल देंगे और हमने होममेड खोया लिया था हम उसे भी डाल दे रहे हैं इसके ऊपर। अब इसके ऊपर हम थोड़े से और घी डाल देंगे ताकि घी ऊपर से एब्जॉर्ब हो जाए और और भी ज़्यादा सॉफ्टनेस आ जाए हमारे Zarda में। फ्रेंड्स आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए और अपनी फीडबैक मेरे साथ शेयर करना ना भूलिए। अब हम इसमें डाल रहे हैं वन टेबल स्पून रोज़ वाटर, साथ ही हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून केवड़ा पानी। रोज़ वाटर और केवड़ा पानी मिक्स करके डालने से इसकी खुशबू और भी ज़्यादा अच्छी हो जाती है।
आप देखिए ये कितना सुंदर कलरफुल लग रहा है ना। प्रोसेस करते करते हमने दूसरी तरफ तवा को हाई फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया था। जब तवा अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो हम फ्लेम को लो कर कर पतीली इसके ऊपर रखकर ढककर रख देंगे। आधे घंटे बाद आप देखिए हमारा डिलीशियस Barawafat Special Zarda बनकर रेडी है। आप इसे इस Milad un Nabi बनाइए या अपने घर पर किसी भी ओकेशन में, बर्थडे पार्टी में, जब भी आपका दिल चाहे आप ये Zarda recipe ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you for watching. Bye bye, take care.